चाया का विवाह, उसकी शादी जो है उससे नहीं हो सकती, ये माधव जो है शेकर से कहता है, पहली बार माधव के साथ देवदत से यानि चाया के भाई से मिलने गया था, उस वक्त भोर के तारे की रचना जो है शेकर ने की, सिंदी नदी पार करके अंबी राज को नस्ट कर यहां पर देवदत जो है जाने से पहले अपनी बेहन का विवाह जो है करना चाहते हैं, प्रणाम मैरी हानायस, अति उत्तम विद्याश्रम की हिंदी प्रवाक्ता, मेरे पोर समिस्टर के BCA के जितने बे विध्यारती हैं, आप सब का मेरी कक्षा में स्वागत है, मेरे प्र तरकत जो दूसरी एकांकी है आपके लिए भोर का तारा, आज मैं इसी एकांकी के बारे में जानकारी दोगी, पहले हम इस एकांकी के जो एकांकी कार है, जगदिश्चंद्र माथूर इनके बारे में सम्शिप्त में जानकारी हासिल करेंगे, जगदिश्चंद्र माथूर, जगदिश चंद्र माथुर जी का जन्म जो है 16 जुलाई 1917 में हुआ इनकी रचनाएं इस प्रकार है भोर का तारा कुनार्क ओ मेरे सपने शार दिया और दस तस्विरे परंपराशील नाट्य पहला राज यह सब जो है इनकी रचनाएं जिनोंने जीना जाना धरती धन अपना यादों का पहाड ये बी इनकी रचनाएं इनकी जो मृत्यू है वो 14 में 1978 में इनकी मृत्यू हुई थी जो आपके लिए भोर का तारा है इसके जो पात्र है वो इस प्रकार है शेकर इस एकांकी का जो पात्र है वो उज्जैनी का कवी है जो मुख्य किरदार निभाता है और माधव गुप्त सामराज का एक राज्य कर्मचारी और शेकर जो है इसका मित्र शेकर का मित्र माधव चाया शेकर की प्रियसी है शेकर जो उज्जेनी का कवी है उसकी प्रियसी चाया है और बाद में वो इसकी पत्नी भी होती है बाद में इसकी पत्नी भी बनती है प्रियसी और पत्नी जो चाया है पिर स्तान जो है गुप्त सामराजी की राजधानी उजेनी में साधारन कवी का ग्रह समय है 455 इसवी के आसपास शेकर माधब चाया के बाद देवदत का भी यहां पर जिक्र है जो देवदत चाया का भाई यह सब जो है इस एकांकी के पात्र है भोर का कारा जो है शुक्र ग्रह को कहा जाता है शुक्र ग्रह को भोर का तारा कहा जाता है क्योंकि आकाश में शुक्र ग्रह को आसानी से चमकते हुए देखा जा सकता है इसलिए भोर का तारा शुक्र ग्रह को कहा जाता है और शुक्र ग्रह को भोर का तारा भी कहते है संध्या या भोर का तारा भी कहते है भोर का तारा एक एतिहासिक एकांकी है इसमें जी प्रेम पर स्वदेश प्रेम के महत्व और स्वदेश के प्रति कर्तविय का चित्रन किया है एकांकी कार ने स्वदेश और गुप्त सामराज्य के रक्षन के परिप्रेक्ष में शेकर के विक्तित्व उसके गुडों एवं स्वराश्ट्र की रक्षा के लिए योगदान को चित्रित किया है स्वदेश के लिए जो योगदान है उसे यहाँ पर प्रस्तुत किया गया है जो आपके लिए एकांकी है उसका पहला दृश इस फ्रकार कवी जो शेकर है वो अपने कमरे में वो जो है अपने घर में बैठा हुआ है सब वस्तुय जो है अस्त विस्त बिक्री पड़ी है पहले दृश में जो शेकर कवी जो है वो बैठा हुआ अपने ग्रह में अपने घर में और सबी वस्ते वस्तुय जो है अस्त विस्त बाई और एक तखते पर मैली फटी चादर बिच्छी है पीछे की और एक खिड़की है बाएं दर्वाजा अंदर जाने के लिए बायां दर्वाजा जो है अंदर जाने के लिए इस तरह से शेकर का घर जो है उसका वरणन हुआ है फिर शेकर कुछ गुन गुनाते हुए कुछ कहें गुन गुनाते हुए कहें टहलता है या कभी-कभी तखते पर बैट कर कुछ लिखता जाता है कभी गुन-गुनाता है कभी तखते पर बैट कर लिखता जाता है तभी माधव का प्रवेश होता है और देर तक शेकर को देखता रहता है माधव जो इसका मित्र है इसके घर में आता है शेकर अपने ही धुन में कुछ लिखते हुए कुछ गुन गुनाते हुए अपनी ही दुनिया में डूबा हुआ है और बहुत देर तक माधव शेकर को देखता रहता है माधव शेकर को पुकारता है तब शेकर का ध्यान भंग होता है बहुत देर तक देखने के बाद माधव जो है शेकर को पुकारता है उस वक्त जो अपने ही दुनिया में डूबा हुआ था शेकर उसका ध्यान भंग होता है फिर ध्यान भंग हो जाता है शेकर कलपना में डूब चुका था पिर दोनों कलपना और एथार पर बाते करने लगते हैं कलपना और एथार्त जो हैं उस पर दोनों बाते करते रहते हैं इसी बीच माधव शेकर से पूछता है कि क्या वो च्छाया से प्रेम करता है तब जो है शेकर केहता है इस संसार में उसे दो ही चीजों से ज्यादा प्रेम जो दो ही चीजों से दो ही वस्तूओं से उसे प्रेम एक कविता और दूसरी उसकी कविता की प्रेरणा च्छाया जो कविता को लिखने की प्रेरणा बनी हुई है च्छाया ये दो वस्तूओं से एक तो कविता से एक तो च्छाया से इसे बहुत ज्यादा प्रेव इस तरह से शेकर जो है माधव से कहता है लेकिन छाया का विवाह उसकी शादी जो है उससे नहीं हो सकती ये माधव जो है शेकर से कहता है तो यहाँ पर क्यूंकि उसका भाई देवदद जो है वो अपनी बेहन का विवाह एक साधरन कभी से नहीं करे इसी बीच माधव शेकर से कहता है जब वो कहता है कि मुझे दो ही वस्तुवण से ज्यादा लगाव बहुत प्रेम है ये कविता और जो कविता लिखने के लिए प्रेरणा है छाया इन दोनों वस्तुवण से मुझे प्रेम है और वो अपनी कह मन की बात ये भी करता है कि जो चाया है उसका विवाहा शेकर से नहीं हो सकता क्यूंकि चाया का जो भाई है देवदत वो जो है देवदत अपनी बहन का विवाहा एक साधरन कभी से नहीं कर सकता इसी बीच जो है माधव शेकर से कहता है कि तुम्हें राच कवी का पद मिल गया है तुम्हें राच कवी का एक पद जो है तुम्हें मिला हुआ है ये सूचना भी जो है यहाँ पर माधव शेकर को देता है माधव शेकर को देता है और कहता है कि उत्सव में छाया ने शेकर का लिखा हुआ गीत गाया था जिसे सुनकर सामराट ने गीतकार का नाम पूचा और उसे वह गीत बहुत पसंद आया तो उस गीत को लिखने वाले को राज कवी का पद दे दिया शेकर का लिखा हुआ गीत जो है चाया गाती है और सामराट को वो गीत बहुत पसंद आ जाता है और उस गीतकार का नाम जब पूछते हैं तो चाया उसका नाम बताती है उस वक्त क्या है? उस वक्त राज कभी का पज जो है सामराठ दे देते है राजाधी राज, राजाधी राज जो है सामराठ सकंद गुप्त विक्रमा गित्त के दर्मार में ही जो है कल से तुम्हें रहना पड़ेगा उनके महल में इस तरह से बताता है पिर माधव कहता है कि देवदत को सामराट ने आगनिया दी है कि वो तक्षशिला जाकर वीर भद्रा के विद्रोह को दबाए और देवदत के साथ मैं उनका मंत्री बनकर जो है बनकर मैं उनके साथ जा रहा और यहां पर देवदत जो है जाने से पहले अपनी बेहन का विवाहा करना चाहते हैं अपनी बेहन का विवाहा करना चाहते हैं वहां शेकर से छाया का विवाहा करना चाहता है तो यह क्या है देवदत जाने से पहले युद को जाने से पहले अपनी बेहन का विवाहा जो है शेकर से करना चाहते हैं यह भी मादव जो है शेकर से कहता है तो यह सुनकर शेकर बह बहुत खुश हो जाते हैं पेर और बच्चों की तरह च्छाया च्छाया करके अपने आप च्छाया का नाम जो है लेने लगते हैं दूसरा दुश्य उज्जैनी में आर्य देवदत का भवन जिसमें अब शेकर और च्छाया रहते हैं कमरा सजा हुआ है और साफ है सामने तखते पर चटाई और लिखने पढ़ने का सामान है शेकर उज्जैनी का सुप्रसित कभी बन चुका है और च्छाया के प्रेम में भोर के तारे की रचना करता है और च्छाया से कहता है कि इस महा कावी की रचना उसने उस दिन किया था जब मादव के साथ पहली बार वो देवदत से मिलने गया था ये सुनकर चाया बहुत खुश हो जाती है और शेकर से कहती है ये हमारे प्रेम की अमर स्मूरती है जो भोर के तारा जो रचना की है वो इनके प्रेम की अमर स्मूरती है करके चाया कहती है तब चाया के थे तुम इसे सम्हाल कर रखोगे न, मुझे डर लगता है कि कोई ये नस्ट न, यहीं कहीं ये नस्ट न हो जाए, फिर चाया जो हैं शेकर से कहेते हैं कि इसे तुम सम्हाल कर रखोगे न, मुझे डर लगता है कि कहीं ये नस्ट न हो जाए, फिर इसे कोई चु जाता है और कहता है कि वो तक्षिशिला के अधी पती देवदत की बहन और जो है उज्जैनी के सुप्रसित कवी की पत्मी है ये कहकर हसने लगता है ये कहते हुए वो हसने लगता है सहसा बाहर कोला हल कोला हल यानि शोर और क्या है शराबय की अवाज आती है घोडों की टापों की अवाज आती है दोनों खड़े हो जाते हैं ये दोनों शेकर और छाया खड़े हो जाते हैं तबी मादव प्रवेश करता है जो मंत्री बनकर युद में देवदत के साथ गया थ शेकर का मित्र मादव वहां पर आता है वो हो पसीने से नहाया नहा रहा है चहरे पर भै और चिंता के चिन है और वो कहता है कि मैं तक्षिशिला से ही आ रहा हूं कहता है कि मैं तक्षिशिला से आया हूं उसके चहरे पर भै डर पसीने जो है कहें पसीनों की बुंदे गिर रह भीट हो गया है और कहता है कि मैं तक्षिशिला से ही आ रहां यह जानता है कि आज गुप्त सामराज संकट में है आज गुप्त सामराज जो है संकट में है फिर और हमें घर घर भीट मांगनी पड़ेगी घर घर जाकर भीट मांगनी पड़ेगी और कहता है कि शेकर पस्चिमो पुत्तर सीमा पर आग लग चुकी है, कूनों का सरदार तोर्मन भारतवश पर चड़ आया है, तोर्मन यहां पर युद के लिए चड़ाई कर दी है, यह इतिला जो है वो देता है, फिर उसने सिंधी नदी को पार कर लिया है, उसे अंबी राज को नस्ट कर दिया, सिंधी नदी पार करके अंबी राज को नस्ट कर दिया, उसकी सेना तक्षशिला को पार, यह इनि पैरों तले तक्षशिला को पैरों तले रोंद रही है, और कहता है कि आज सामराट को साइनिकों की अवशकता है, आज सामराट को जो है साइनिकों की जो है अवशकता फिर यहां पर शेखर अवशकता है शेखर फिर ओजमाई कविता के द्वारा तुम ओजमाई यानि जोस्ते भरी देश फ्रेम की कविताओं से जो है तुम गाम गाम में जाकर वो आग लगा दो तुम कहे जो देश फ्रेम की जो कहे गीत है उससे गा गा कर ऐसी आग लगा दो कि देश की रक्षा के लिए शस्त्र जो है हात में ले ले तब यहां पर जो है देश की जनता देश की रक्षा के लिए तुमारे जो इनी जो देश फ्रेम की गीत तुम गाओगे उससे जो है प् अपने हाथों में ले ऐसी गीत जो है तुम्हें गाना पड़ेगा घर घर जाकर हमें ये करना पड़ेगा करके यहां पर माधव शेकर से कहता है हाथ में ले लो यहीं शस्त्र हाथ में ले ले तब छाया अपने भाई के बारे में पुछती है तब माधव कहता है मेरे प्राण क्या चीज है इसमें तो सहस्त्रों मिढ गए और सहस्त्रों को मिटना है मेरे प्राण क्या चीज है इसमें सहस्त्रों मिढ गए सहस्त्रों को मिटना है मिटना है इस तरह जो है ये कहकर अंतिम सांस जो है देवदत ने ली इसके भाई के बारे में जब छाया पुछती है तो ज देवदत ने अंतिम बार जो कहा था उसको यहां पर वो कहता ये सुनकर छाया रो पड़ती है पृत्वी पर क्या है गुटनों से गिर जाती है माधव की बातों से प्रभावित होकर शेकर अपने गरंतों की और कुछ देर देखता है जो है माधव की बातों से प्रभावित होकर शेकर कुछ देर तक अपने गरंत की और देखता रहता है और उसे जलती हुई अगनी में पेग देता है जो भोर का तारा जो लिखा था उसे अगनी में वस्म कर देता है और कहें फाड कर डाल देता है फाड कर अगनी में डाल देता है और चाय की और देखकर बाहर चला जाता है शेकर जो है चाय की और एक्षण देखते हुए बाहर चला जाता है पर चाया पीडित स्वर में माधव से कहती है तुमने तो मेरा प्रभात नश्ट कर दिया तुमन माधव कहता है शाया मैंने तुम्हारा प्रभात नस्ट नहीं किया है प्रभात तो अब होगा शेकर तो अब तक भोर का तारा था अब वो प्रभात का तारा होगा पहले शेकर जो है सिर्फ भोर का तारा था अब जो है वो प्रभात का तारा होगा खिडकी को खोलता है जिससे कोला हल स्पस्ट सुनाई देता है खिडकी जब मादव खोलता है तो वहां से शोर जो है स्पस्ट रूप से सुनाई देता है और शेकर और उसके साथ पूरे जनसमूख के गाने का स्वर सुनाई उसे देने लगता है यानि शेकर अपने देश प्रेमी के गीतों से जो अपनी गीतों से जोशिले यानि देश प्रेम से भरेवे गीतों से पूरे जन को जो देश की जनता है उसे शस्त्र लेने के लिए जो है वैकुल कर देता है अपने गीतों से तो इस तरह से जो है आपके एकान की है भोर का तारा ये एकान की उस अवश्यकता यानि जब देश पर संकट आती है तब युवकों की भूमी का पहचान कर कभी के माध्यम से युवकों में प्रेम परायन के स्थान पर शौर्य भाव तथा त्याग की भावना भरने की जो है बात करते हैं कभी जो है जब देश पर संकट आता है तो नुव युवक जो है अपने प्रेम को छोड़ कर जो है देश प्रेम में देश प्रेम की भावना जगाने का ये प्रयास जो है शेकर के माध्यम से इस एकांकी में किया फिर शेकर भोर के तारे को अगनी में डाल दे तो यहां पर प्रेम परायन भावना को त्यागने का प्रतिक और अगले कक्षा में किसी और एक कंकी के बारे में जानकारी पराफ करेंगे धन्यवाद झाल झाल झाल